हेलो अवरीवन वेलकम बैक तु दा चैनल माई नीम इस गगेन अन्य वार इंस्ट्रक्टर बाया नूटर श्कुलत्री है यह वाला वीडियो हमारा डेट टू होने वाला है तुम आपको बदा जिदा हूं कि हमाने एक नया चैलेंज लिये है 30 दे का कोडिंग चैलेंज इसमे वाले हमारे विंडो ओपरेटिंग सिस्टम के लिए तो अगर आप लिनिक्स अगरा भी यूज कर रहा है तो उसके लिए भी सिमिलर सही चीजे होने वाले है वो भी मैं आपको बता दूँगा तो अपन सबसे पहले क्या करने वाले है नोट जैस का इंस्टोरेशन देखने अगर आपको बता है तो बस गाई यही था नोटरो सकोल के बारे में चोटा सा इंटोडेक्शन और जो इसके वाला बैच से उसके रिजिस्टेशन अभी स्टार्ट हो चुके है अगर आप इसमें इंटेस्टेड हो तो आपको लिंक नीचे परवाइड कर वाहा से आप इसक कि मारे window openetting system के लिए nood.js का क्या देखने वाला है setup क्या देखने वाला है तो मैं आप रापने whiteboard पर आता हुँ तो आपको इस यूडियो में क्या करें चीद्य आपको को मैं बताने वाला हूँ तो सबसे पहले हम आप पूरता हूँँगा Node.js का इंट्र च्टेशन और NPM क के पर मैं आपको बताँगा इसमें जो हमारा नोड होता है उसमें और प्रिंट लूप के बारे में तो मैं वापस अपने क्रोम ब्राउजर पर आता हूँ और आपको कि यह यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह भी मेरा डाउनलोड हो रहा है यह आपको स्प्टेट मेरा होता है तब मैं वापस इसको क्लिक करके इसको इसको इस ट्सॉल्एसन के लिए कर लूँगा मेरे operating system के लिए ओके तो आप जैसे वहाँ पर किलिक करेंगे तो आपके पास तरीके से यहाँ पर यह वाल चीज़ हाने वाली है welcome to node.js सेट अप इस तरीके से करके ओके और फिर आपको यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर इस तरीके से रहना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि की मेरा node.js का installation वह यहां पर पह स्टाр्ट हो चुका है इस तरीके से रहा है इस तरीके से कर दाख तो यहाँ पर बिदन मेरा 5 मिनिटें मेरा पुरा company इंस्टोल हो जाएगा तो यहाँ पर आप देक रहाँ मेरा यहां पर ही ओने वाला उसके बार तो आपको यह वाला चीज़ सो करूंगा कि आपको किस तरह के से वेरिफाई करें कि हमारा Node.js हमारे सिस्टम में इंस्टॉल हुआ है या नहीं हुआ है और उसके साथ सथ अपन NPM के बारे में भी देखने वाले है तो यहां पर आप देख सकते हो Updating Component Registration तो इसमें थोड़ा ओर टाइम लग सकता है तो अगर आप इसको फ़र्श्ट टाइम कर रहे हो तो हो सकता है थोड़ा टाइम लगे तो लेकिन यहां पर मेरा जादा टाइम नहीं लगने वाला है अब की चीजी ओपरूरेटिंग शिस्टम पर भी डिपेटे करते है अपका ओपरेटिंग सिस्टम कि इतना क्या फास्ट है उसके अपर यह वाली है तो यहां पर जैसे ही होगा मैं यहां पर आप देख सकते हूं मेरा जो node.js है वो सका setup complete हो जोगा यहां पर आप देख सकते हैं नोड.js setup, node.js has been successfully installed, अब मैं यहां पर जैसे finish पर click कर दोगा तो यहां पर मेरा node.js वो मेरा complete install हो जाएगा, अब इसको verify करते हैं हमारे operating system के लिए कि जो हमारा verify हो जो हमारा जब ने यहां पर install किया वो पुरा हुआ है या मतलब verify करते हैं कि इसको हुआ है या नहीं हुआ आपने node.js है वो आपके system में complete install हो चुका है और अब माने आपको बजाया था कि इसका NPM का जो होता है वो भी आपके इसी साथ यहां पर install हो जाता है तो अगर मैं यहां पर NPM का version यहां पर चेक करो तो यहां पर आप देख सकते हैं मेरे को NPM का version यहां पर मेरे को इसको को बड़ करने वाल है उसके लिए हमारे पास पहले से क्या होते हैं पहले से हमारे पास package बने वह होते हैं और अंको simply use करते हैं और अपने node अपने project के लिए उसको यूज कर सकते हैं यह हमारी website होने वाले npm.js तो हम दो website बहुत जाजा काम माने वाली एक तो हम रएप आपे node.js.org वेबसाइट से और second अपन जो भी third party module वगरा जो package वगरा इंस्टोल करेंगे npm.js जहां से इंस्टोल करने वाले हैं next वीडियो में आपको बदाऊँगा किस तरीके से अपन कोई भी third party module है उसको अपन इस्टोल कर सकते हैं तो यह हमारा first step हो गया है इसमें क्या कि हमारा node.js होता है आप उसको विंडो के लिए इंस्टोल कर लिए है तो यह तो हो गया हमारा installation के बारे में second अपन देखने वाले text editor कौन से यूज़ करने वाले हैं तो अपन आपने देखा होगा कि मैं इस वाले channel के लिए अपन कौन से text editor यूज़ करता हूं VS code text editor में यूज़ करता हूं तो इसका link में आपको नीचे प्रवाइड करवा दूँगा अपन सिंपल आप क्या कीज़ेगा यहां पर विजुल स्टूडियो कोड की ऑफिसल वेबसाइट पर आने बाद आप सिंपल आपके ओपरेटिंग सिस्टेम के इसको भी डाउनलोड कर सकते हो तो यह आपका text editor के बारे में हो गया और आपका node.js के installation के बारे में हो गया अब अपन देखने वाले इसका इस एक एक चीज़े होने वाले है इसी हमारा इंटरक्टिव सेल परवाइड कर आता है उसकी help से पन क्या कर सकते है जो भी हमारे node.js का code होने वाले है नोड.js के expression होने वाले है उसको अपन simple execute करवा सकते हैं वो किस तरह के से करवाएं यहां पर आप देखीगा आपको simple इसमें रेपल मैंने के आपको simple यहां पर नोड इस तरह की से type करना है तो यहां पर आप क्या करोगे इस तरह के आप इसके node.js के अंदर रेपल के अंदर इस तरह के से enter कर जाओगे तो अपर इसके अंदर simple जो भी हमारे जावस्किप के expression वगरा है वह अपन यहां पर use कर सकते हैं तो यहां पर आपको दो नंबर को 4 & 4 को add करना तो यहां पर मेरे पास इस तरह के से 8 आ जाएगा 7 divided by 5 करना है तो इस तरह की वाल चीज़ आ जाएगी अब आपको जावस्किप का variables होने वाले उसको अपन यूज करें तो यहां पर simple मैं क्या करता हूँ एक variable इस तरह के से create करता हूँ यहां घगन इस तरह का से इस तरह के से हो जाओगे, इसमें रेपल से बाहर आ जाओगे, अब मैं आपको ये बताने वाला हूँ, मारा first node के अंदर क्या करने वाले, अपना first program देखने वाले node.js के अंदर, और आने वाले वीडियो में अपन क्या करेंगे, सबसे पहले एक clear server create करने वाले, और day 2 के अंदर यहां मैं इसको simple open with vs code कर लेता हूँ, और फिर मैं आपको इसका first program इसको show करने वाला हूँ, कि अपना first program किस तरह के से इसमें बना सकते हैं, और इसको किस तरह के से execute कर वा रहे हूँगे, node.js हो जो होने वाला को खुल से एक अलग से programming language नहीं है, तो जो भी हमारा JavaScript का code होने वाला उसको किस तरह के से execute कर वा रहे हैं, तो उसको execute कर वाने के लिए अपन simple HTML के साथ उसको embed करें, और अपनी browser पर जाके उसको simple क्या कर रहे थे उसको execute कर वाला है, वह वाला चीज हो गए हमारी browser के side के, लेकिन अपन node के अंदर क्या करने वाला है, जो हमारा code होने वाला JavaScript का उसको outside ही browser करवाने वाला है, मतलब हम उसको server पर रहन करवाने वाला है, तो अपन यहाँ पर यहाँ पर एक एक expression एड़ करने वाला है, यहाँ पर console.log आड़ कर दूँ, यहाँ पर इस तरीके से करता हूँ, यह हो गया हमारा node.js के अंदर code, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अपन इस file को run करवा रहे हैं, इसको run करवाने के लिए आपको simple क्या यूज करना है, जो भी आपको node सबसे पहले तो node यूज करना है, इस तरीके से एड़ करना है, सबसे पहले आपको node इस तरीके से, जो भी आपको file name होनी वाले को आपको पास इस तरीके से देना है, अगर आप यहाँ पर indexed इस तरीके से करोगे तब आपके पास चल जाएके लिए अपन क्या करने की इस पर कोरी चीज है, तो इस वीडियो में तो मैंने आपको विंडो के लिए बताया है हमारे मैक और हमारे लिनेस के लिए भी सिमिलर सही चीज़े होते हैं उसको भी आप इसकी ओफिसल वेबसाइट से शेकावप कर सकते हो और इसके बाद में आपको यहांपर देख चुके हैं कौन से अपन टेक्ट एडिटर यूज करने वाले वाले वीस कोड के बारे में उसके बाद आपन देखा है रेपल के बारे में और लास्ट्व मैंने आपको एक जो हमारा नोट जीयस के अंतरर एक सिम्पल सा प्रोग्राम माईं कोई भी रिवेस्ट करने मारे सरवर पर उसको किस तरएक कर सकते हैं वह सकते हैं वह जो जए हैं तो इससे सरी сटार्ट होने एए टो उसकेलिए क्या कीजिएगा चैनल को आसे धर सब्सक्राइब कर लिई बाय!